Hello friends, welcome to my YouTube channel classic girl में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपको बताने वाली हूँ joy honey and almond cream के बारे में, जो कि है ये येलो कलर की पैक में आपको अवेलेबल है और इसके अंदर मॉइस्चराइज़र अवेलेबल है और इसके अंदर जो आलमंड्स होते हैं और जो honey होता है दोनों की क्वालिटीज़ हैं, इसलिए इसका नाम रखा गया है joy honey and almond cream. इसके अंदर आपको नरिशिंग एंड स्किन cream मिल जाएगी with wheat green oil and natural सी सनस्क्रीन। इसकी जो क्वांटिटी है वो मैं आपको बताना चाहती हूँ। इस cream की क्वांटिटी आपको 15 ml मिल जाएगी। ये मैं जो रिव्यू कर रही हूँ honey एंड joy cream का, ये सबसे छोटू वाला पैक है टेन रुपीज़ का। ये आपको किसी भी किराना शॉप पर आसानी से मिल सकता है या फिर आप मेडिकल शॉप्स से भी इसको परचेज़ कर सकते हैं। ये ओनली टेन रुपीज़ की होती है और इसके अंदर जो मॉइस्चराइज़र है, जैसे कि अभी आप जानते ही हैं सर्दियाँ स्टार्ट होने वाली हैं, तो सर्दियों में लगाने के लिए सबसे बेस्ट cream हो सकती है, क्योंकि इनके साथ इसके अंदर जो है फ्रूट एक्सट्रैक्ट होते हैं और इसमें honey ऐड होता है और इसमें almond ऐड होता है, तो उसकी वजह से जो इस ये cream है, इसकी जो फ्रेगरेंस है वो भी काफ़ी हार्ड नहीं है, बहुत स्मूथ है। आ, अगर आप इसको लगाएंगे तो ये आपको बहुत अच्छा सा एक नरिशिंग लुक देगी। आ, ये आपके फेस को वाइट होने नहीं देती है, आपके फेस पे खिंचा खिंचाव सा होता है या फिर सर्दियों में आपकी रफ़ स्किन हो जाती है, ड्राई स्किन हो जाती है, तो ये सर्दियों में बहुत अच्छी होने वाली cream. अगर आप cold cream लेना चाह रहे हैं एकदम रीज़नेबल प्राइस में, तो फिर ये आपके लिए सबसे बेस्ट प्रोडक्ट है। और मैं इसके बारे में बताना चाहती हूँ, अगर इसका आप देखेंगे एक रिव्यूज़ तो काफ़ी लोगों ने कहा है कि जो ये वाली cream होती है ये काफ़ी चिपचिपी होती है, बट ऐसा नहीं है। मैं इसे अप्लाई करती हूँ अपने फेस पर तो मुझे चिपचिपापन नहीं महसूस होता है। बट हाँ, ये कह सकते हैं कि ये वाली cream जो होती है ऑयली होती है हल्का सा इसमें, क्योंकि almond इसमें ऐड है तो almond की जो क्वालिटी होती है उसके अंदर ऑयल अवेलेबल होता है, तो वो जो ऑयल है आपके स्किन को ब्राइटनेस करने के लिए, आपके स्किन को डल नहीं करता है, वो आपकी स्किन को खिला खिला रखता है सर्दियों में भी, तो इसलिए इसके अंदर almond एंड honey का यूज़ किया गया है। अब मैं आपको इसकी क्वालिटीज़ के बारे में बताना चाहती हूँ। एक तो इसके अंदर जो क्वांटिटी है आपको 15 एम एल क्वांटिटी आपको मिल जाएगी। और ये जो प्रोडक्ट है ये ये कहीं बाहर का प्रोडक्ट नहीं है, ये मेड इन इंडिया का प्रोडक्ट है। तो मैं चाहूँगी आप लोग इसको यूज़ करें तो उससे और भी अच्छा होगा। और इसके अंदर जो है आपको हर एक चीज़ अवेलेबल मिल जाएगी। इसमें आपको ये भी पता चल जाएगा, पीछे की साइड लिखा रहता है इसमें कि ये कब तक, इसकी एक्सपायरी डेट कब तक है, क्योंकि जो ऐसी चीज़ें होती हैं जितने भी क्रीम्स वगैरह, इनकी जो एक्सपायरी डेट होती है वो कम से कम ट्वेल्व मंथ्स से ट्वेंटी फोर मंथ्स के आसपास होती है। तो अगर आप इसको यूज़ करते हैं तो आपको ध्यान देना है इसके एक्सपायरी डेट पर भी। तो अब मैं इसके बारे में बताना चाहती हूँ आपको। इसके अंदर जो है wheat cream oil and natural sunscreen भी ऐड है। अगर आप इसको लगा के धूप में जाना चाहते हैं और आप सोच रहे हैं कि हमें इसको लगा के जाना चाहिए या नहीं जाना चाहिए, तो मैं आपको बताना चाहती हूँ इसे आप लगा सकते हो क्योंकि इसके अंदर सनस्क्रीन अवेलेबल है। अब मैं आपको इसको लगाने का तरीका बताती हूँ। अगर आप इसको ओपन करते हैं तो ये इस तरह की आपको एक शील्ड मिल जाएगी इसके ऊपर, जिसे पूरे अच्छे से पैक रहती है, जिसे इसके अंदर हवा ना लग सके, और ये पूरे अच्छे से सील पैक मिलती है आपको। फिर आप इसको हटा के इसके अंदर से cream लेंगे, देन आप कहीं पे भी अपने फेस पे लगाना चाहते हैं, हैंड्स पे लगाना चाहते हैं, तो ये बहुत अच्छी cream होने वाली है आप लोगों के लिए। इसे आपकी स्किन शाइन करेगी और आपकी जो फेस पे है, जो डलनेस है, जो रफनेस है, वो आपको नहीं दिखेगी। तो इस cream का रिव्यू बहुत अच्छा है, मैं खुद यूज़ करती हूँ। मैं पर्सनली आपको बोलना चाहती हूँ कि मुझे ये cream काफ़ी हद तक पसंद है। अगर आप लोगों को भी ये वाली cream पसंद है तो आप ट्राई कर सकते हैं लाके एक छोटा वाला पैक टेन रुपीज़ का। अगर आपको पसंद हो तो आप बड़ा पैक लेंगे। और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ मेरे चैनल।